आज मैं आपके साथ बहुत ही यूज़फुल टिप शेयर करने जा रही हूँ, जो आपके किचन में काफ़ी काम आएँगे और काफ़ी सारा समय भी आप अपने लिए निकाल पाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट टिप हमारा किचन टाइल को लेकर है। जब भी हम किचन में खाना बनाते हैं तो क्या होता है कि हमारा टाइल काफ़ी ज़्यादा गंदा हो जाता है, जिसकी वजह से हमें इसको रोज़ रोज़ क्लीन करना पड़ता है और हमारा काफ़ी सारा समय वेस्ट होता है, क्योंकि कुकर में जब सीटी लगता है तो भी छींटें पड़ती हैं या फिर कढ़ाई में खाना बनाते हैं तो भी छींटें पड़ती हैं। तो ऐसा ना हो, इसलिए हमें क्या करना है, एक न्यूज़पेपर ले लेना है और इस न्यूज़पेपर को हमें क्या करना है, अपने टाइल में लगा देना है। जहाँ पर हम खाना बनाते हैं वहीं पर हमें लगाना है इसको इस तरीके से। और इसको रोकना कैसे है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो इस तरीके से मैंने आपको दिखा दिया है, इस तरीके से इसको करना है। और करने के बाद अब मैं इसको यहीं पे छोड़ रही हूँ। तो हमें क्या करना है, हमें ले लेना है डबल साइडेड टेप। अगर आपके पास डबल साइडेड टेप ना हो तो आप सिंगल वाले टेप से भी काम कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने डबल साइडेड टेप के छोटे छोटे टुकड़े ले लिए हैं और इन टुकड़ों को हमें इस तरीके से लगा देना है। जहाँ पर हमने अच्छे से इसको सेट किया था वहीं पे हमें लगा देना है और इसके स्टिकर को निकाल देना है। डबल साइडेड में जो दूसरी साइड पेपर लगा होता है वो भी हमें निकाल देना है और लगाने के बाद इसको इस तरीके से हमें सेट कर देना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर सेट कर दिया है। अगर आपको ये छोटा लग रहा है तो आप थोड़ा सा और भी बढ़ा सकते हो। और इस तरीके से लगाने के बाद जब आप खाना बनाओगे ना तो जितनी भी छींटें होंगी वो पेपर पे आएंगी और आपका किचन टाइल बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा। तो इससे होगा ये कि जो भी हम किचन टाइल को क्लीन करने में समय अपना वेस्ट करते हैं वो काफ़ी सारा समय हमारा बच जाएगा और इस समय में हम दूसरा भी काम कर सकते हैं। तो जब भी आप ये गंदा हो जाए आप इसको निकाल लीजिए और आराम से इसको ऐसे फोल्ड करके डस्टबिन में डाल दीजिए। तो आई होप आपको ये टिप पसंद आया होगा। जब भी आप किचन में खाना बनाएं तो इस तरीके से पेपर को लगा लीजिए, बिल्कुल भी टाइल गंदा नहीं होगा। और पेपर तो हम सभी के घर में होते हैं। तो फ्रेंड्स अगर टिप पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट टिप हमारा माचिस को लेकर है। तो जब भी माचिस खाली हो जाती है, मतलब इसमें तीलियाँ नहीं बचती हैं, तो हम क्या करते हैं, इसको कबाड़ समझ के फेंक देते हैं, लेकिन ये हमारे बहुत काम आने वाली है। तो हमें क्या करना है, एक खाली माचिस का बॉक्स ले लेना है और एक जो हम यूज़ करते हैं वो ले लेना है और इसको इस तरीके से रखते हुए हमें इसको स्टिक करना है। तो यहाँ पर मैंने टेप ले लिया है और इस टेप को मैंने जैसे रखा है इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे डाल रखा है, आप वहाँ से देख सकते हो। तो टेप को रखने के मैंने कई सारे तरीके बताए हैं, आप चैनल पे जाके देख सकते हो। तो यहाँ पर मैंने टेप को कट कर लिया है और इसको कट करने के बाद इसके बीच में इस तरीके से लगा देना है। यहाँ पर आप डबल साइडेड टेप का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और इस तरीके से लगाने के बाद में हमें क्या करना है, जो जब हम माचिस का यूज़ करते हैं जलाने के लिए और इसकी तीली जो होती है जलाने के बाद हम इधर उधर डाल देते हैं, जिसकी वजह से हमारा फ्लोर गंदा हो जाता है। कहीं भी हम डाल देते तो गंदगी हो जाती है। तो आप जलाने के बाद इस खाली वाले बॉक्स में इस तरीके से डाल दीजिए तो बिल्कुल भी गंदगी नहीं होगी। और जब ये खाली बॉक्स भर जाए तो आप इसको आराम से फेंक सकते हो। तो आई होप आपको ये टिप पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट टिप हमारा स्क्रबर को लेकर है। ये जो स्टील वाला स्क्रबर होता है ना, इससे जब हम बर्तन वगैरह घिसते हैं तो क्या होता है कि हमारे हाथों में काफ़ी सारे इस मतलब निशान से पड़ जाते हैं, मतलब खुरदरापन आ जाता है हाथों में। तो ये हमारे हाथों में ना लगे, इसके लिए हमें क्या करना है, एक बॉटल का नीचे वाला पार्ट ले लेना है। यहाँ पर मैंने नीचे वाला पार्ट लिया है और इसको पकड़ना काफ़ी आसान हो जाता है तो इसलिए मैंने यही लिया है। ऊपर वाला पार्ट मैंने अपने दूसरे काम में यूज़ कर लिया है और यहाँ पर मैंने एक इलास्टिक ले लिया है और इसको इस तरीके से हमें बॉक्स में मतलब बोतल में पहना देना है और इस तरीके से करने के बाद इलास्टिक चढ़ा देनी है। और अब आप बिल्कुल भी कितना भी बर्तन घिसिए हाथों में नहीं लगेगा। और इसके अंदर इतना स्पेस होता है कि आप अपना लिक्विड जो यूज़ करते हो किचन में वो भी डाल सकते हो इसमें बर्तन धोने के लिए। तो आई होप आपको ये टिप पसंद आया होगा। और जब आप बर्तन अच्छे से वॉश कर लो तो इस रबर बैंड को हटा के आप इसको क्लीन भी कर सकते हो। तो बहुत ही बढ़िया तरीका है, जब भी आपको बर्तन घिसने हो आप इसी तरीके से आराम से अपने बर्तनों को घिस सकते हो। आपके हाथ बिल्कुल भी सेफ़ रहेंगे, बिल्कुल भी हाथों में नहीं लगेगा। तो अगर आपको इलास्टिक से नहीं बांधना है तो आप दूसरे तरीके से भी इसको बांध सकते हो। तो आपको एक सुई ले लेनी है और सुई में धागा डाल के इस तरीके से इसे दोनों साइड से निकाल देना है, सुई को हटा देना है और इस तरीके से हमारा ये एक हैंग बन के रेडी हो गया है। अब हमें क्या करना है, इसको इस तरीके से कटे वाले पार्ट पे रख देना है बॉटल के और पीछे से इसको बांध देना है अच्छे से। अगर आपके पास इलास्टिक नहीं है या फिर आप इलास्टिक नहीं लगाना चाहते हो तो इसको भी आप यूज़ कर सकते हो। और इस तरीके से करने के बाद भी आप बर्तनों को धोइए, मांजिए, कितना कुछ भी करिए, आपके हाथों में नहीं लगने वाला है। तो आई होप आपको ये टिप पसंद आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप हमारा बाउल को लेकर है। तो फ्रेंड्स, क्या होता है कि जब इस तरीके के बाउल में हम छोटा स्पून डालने की कोशिश करते हैं तो क्या होता है, वो सड़क के अंदर की तरफ पहुंच जाता है, टिकता ही नहीं है। कितनी भी कोशिश कर लें और सब्ज़ी वगैरह होती है तो हमारा ये स्पून गंदा हो जाता है। तो इसको हम कैसे रखें कि ये रुक जाए, गिरे नहीं। तो आपको क्या करना है, एक रबर बैंड ले लेना है। तो यहाँ पर मैंने बलून वाला रबर बैंड लिया है, बलून से बनाया हुआ है। अगर आपको नहीं पता है तो इसका भी वीडियो मैंने डाल रखा है, आप चैनल पे जाके देख सकते हो। और इस तरीके से स्पून में रबर बैंड लगा दीजिए, आप आराम से ये टिक जाएगा, कितना भी आप हिलाइए डुलाइए गिरता नहीं है। तो जब भी आपको बड़े बाउल में छोटा स्पून डालना हो, इसी टिप को फॉलो करें।
चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप हमारा कॉम्ब को लेकर है। तो इस तरीके के कॉम्ब हम सभी यूज़ करते हैं, डेली यूज़ करते हैं। और क्या होता है, जब हम इससे अपने बाल खींचते हैं तो काफ़ी सारे बाल इसमें फंस जाते हैं और उनको हमें हाथों से खींच के निकालना पड़ता है। तो इसके लिए मैंने बहुत ही बढ़िया जुगाड़ ढूंढा है। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से इस एक कैरी बैग ले लेना है और इसकी थोड़ी सी मोटी स्ट्रिप हमें कट कर लेनी है। आप चाहें तो कॉम को नाप के भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने ऐसे ही किया है और अब हमें क्या करना है, इस स्ट्रिप को हमें अपने कॉम्ब पे इस तरीके से फंसा देना है। थोड़ा सा आराम से करोगे तो हो जाएगा, अगर आप दूसरे की हेल्प से करते हो तो बहुत ही आराम से हो जाता है। यहाँ पर मैं खुद से कर रही हूँ तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है। और देखिए आराम से ये सेट हो गया है। अब आप इसमें अपने बालों को आराम से कॉम्ब कर सकते हो। जितना भी टूटा हुआ बाल होगा वो इसी के ऊपर आएगा और बिल्कुल भी कॉम्ब गंदा नहीं होगा। जो भी इसके अंदर मैल फंस जाती है वो बिल्कुल भी नहीं आएगी। और इस तरीके से आप यूज़ करने के बाद इसको फोल्ड करके कहीं भी फेंक सकते हो डस्टबिन में। तो इसी तरीके से अगर आप कैरी बैग का इस्तेमाल ना करना चाहते हो या कैरी बैग नहीं है तो आप इसमें पॉलीथीन का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं छोटी कॉम्ब वाली कॉम्ब में आपको बता रही हूँ पॉलीथीन का इस्तेमाल। तो इस तरीके से मैंने इसकी भी पतली सी स्ट्रिप काट ली है और इसको हमें इस तरीके से कॉम्ब में फंसा देना है। तो ईज़िली हो जाता है, आप किसी और को कॉम्ब पकड़ा दीजिए तो ये स्लिप नहीं होगा। और देखिए आराम से हो जाता है। इसको भी आप सेम मेथड से यूज़ करने के बाद फोल्ड करके डस्टबिन में डाल सकते हो। तो फ्रेंड्स, इनमें से आपको सबसे अच्छा टिप कौन सा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा ताकि मेरा अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और वीडियो देखने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहां से देख सकते हो। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।